साहलेकूम जी आज बना रहें बच्चिव की रिक्वेस्ट पर बनाना पुडिंग चीजिज आपको चाहिए इसके लिए आपको चाहिए ब्रेट की इस नाइसे फ्रेश तो इसके लिए इस्तमाल ली के जाते है तो यह होगे माने पर bananas, दूद जाएगा विश में, that's milk, चॉकलेट चिप्स में इस्तमाल कर रही हूं, mix कर रही हूं, dark and white chocolate, अंडे जाएगे विश में, यानिके eggs, cinnamon powder, यानिके दालचीनी का powder, वनिला essence जाएगा, आपको दिखाते हैं, इसको क्या करना है, अवन को अप्री हीट कर लेंगे 350 फारन हाइट, gas mark 480 centigrade पर, और यहां पर ब्रेट के slices को आपने जो है, काट लेना है, और इसे हम जो है, पांच मिनिट के लिए, प्री हीटेड अवन में डाल करके, हलका सा क्रिस्प कर लेंगे, ब्रेट को काट लेना है, और उसके बाद आप इसे बेक करेंगे, फाइव मिनिट ताकि इसमें जो थोड़ा सा मौश्य यानि गीला पन है, वो हमने खतम करना है, तो पांच मिन के लिए, इसको प्री हीड़ा में डाल करके, थोड़ा बेकर लेंगे, ब्रेट जो है वो बेक हो रहा है बीच में, आप बनानस को ची तरह याँ पर मैश कर लेंगे, विद फॉक और अच्छी तरह आपने इसको मैश कर लेंगे, जा अपको अंडे दिखाय थे, उसे आप अलका सा यू बीट कर लेतें, ताकि जर्दी जो है बीच मिक्स अप हो ज चला गया, वनिला एसंस, सिन्लमन पाउडर, दालचनिका पाउडर और इसे ची तरह मिक्स कर लें, परफेक्ली जो है ये ड्राय हो जाते हैं, अगर आप फ्रेश इस्तामाल करेंगे तो फिर ये याद रखिगा कि आपको जादा टाइम लगेगा इसको थोड़ा सा दूद, अंडे और केले का मिक्षे बनाया था, स्पून के साथ इसको हम करेंगे यहां पर मिक्स, और मिक्स कर लेने के अच्छी तरह मिक्स करेंगे और आपने इसको यहां पर 10-15 मिंट के लिए छोड़ देना है, ताकि जो है जितना भी मौशिर है ये ब्रेट बीश में से निट जुक आप करा, शोड़ के लिए चिपके लिए और एक रृवन को अपर प्री हीट कर लेते हैं जिए दूबारा 350 F-194 मिक्स कर लेने के बाद जो मौफिन टेन होता है उसे आपने हलीका सा ग्रीस कर लेना जो मैं का चुकी नहीं है और उसके बाद आप इसे जु घु बिल्कुल रफ्ली आपने इसको यूं फिल कर लेना है इसको फिल कर लेते हैं और इसे आप बेक करेंगे for 20 to 25 minutes यानि के 20 से 25 minutes के लिए और आपको नेक्स दिखाते हैं इसकी serving sensation क्या है बेक हो जाने के बाद perfectly फिर्म आप उचाते हैं बहुत ही moist बनता है याप देख रहें कितना soft बनता है इसे निकार लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि मैं स्विशली सर्फ कर रही हूं with ice cream, vanilla ice cream कीजिए, chocolate कर सकते हैं, nuts के साथ सर्फ कीजिए fresh fruits भी आप साथ में सर्फ कर सकते हैं, cream कर लें साथ में में ऊपर थोड़ा सा chocolate sauce दालूंगी तो इसे अब dish out कर ले banana pudding देखें, जो भी stale bread हो, please भी फेंका ना कीजिएगा इस्ता की चीजिए आप नाश्टे के लिए बच्चों के लिए बना सकते हैं, different varieties के साथ में full written recipe के लिए आप जाएंगे मेरी website which is cookwithfaisa.net पर जुरूर बना ही पाय को कैसा लगा, दबाव में याद रखें and thank you for watching the video झाल